Tari को शराब की श्रेणी में ला दिया गया है और आपकी पार्टी के जो संरक्षक हैं मांझी साहब, पूर्व मुख्यमंत्री Bihar के, आपके पिताजी भी हैं, वो कह रहे हैं कि Tari पर प्रतिबंध नहीं लगाना चाहिए, ये प्राकृतिक जूस है। आप अनुसूचित जाति के Bihar में उनके संरक्षक हैं, उनके मंत्री हैं और उन पर लाठियाँ चलती है, पुलिस उनको मारती पीटती है। आप कह रहे हैं कि फर्म एक समय के बाद वो शराब का रूप ले लेती है Tari, तो पुलिस को कैसे पता कि कब उतारी गई है Tari? और जाके सीधे मारपीट करने लगते हैं, लबनी तोड़ देते हैं, कितना सर पेड़ पे ताड़ पे चढ़ा हुआ है, डर से नीचे पुलिस आई गिर जाता है, मर जाता है। ये स्थिति आ गई है। पुलिस का अत्याचार, ठीक है, सरकार की नीति तो अलग है, इसके बहाने पुलिस अत्याचार कर रही है सर।
अगर पुलिस के द्वारा भी कहीं भी किया जाता है तो उसका हम लोग विरोध करते हैं।
कुढ़नी में जो चुनाव है सर, हम कई राजद के नेताओं से बात किए, खास करके जो दलित हैं, कि इस पर बोलिए, तो बोल रहे हैं कि हम लोग का कुढ़नी में विरोध हो रहा है। पासी समाज ही नहीं, Paswan समाज और बाकी दलित समाज के लोग कुढ़नी में विरोध कर रहे हैं उनका। तेरह गो पे एफ I R हो गया सर इस आंदोलन में, नामजद आंदोलन करने वाले लाठी चली, ऊपर से एफ I R हो रहा है सर।
देखिए
आप पूरे Bihar के अनुसूचित जाति जनजाति के संरक्षक हैं, मंत्री हैं सर, तो अत्याचार पुलिस गांव-गांव में भी कर रही है और राजधानी में आंदोलन में भी हो रहा है।
देखिए ऐसा कोई मामला प्रकाश में आएगा, संज्ञान में आएगा तो कोई दंडित।
Bihar में Tari पर प्रतिबंध को लेकर दलित समाज से आने वाले पासी जाति के लोग जोरदार आंदोलन कर रहे हैं और दो दिन पहले Patna में लाखों की संख्या में पासी समाज के लोग पहुंचे। आंदोलन के दौरान उन पर पुलिस की लाठियां चली, लाठीचार्ज किया गया। उनकी मांग है कि Tari पर से प्रतिबंध हटाया जाए और हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और Bihar सरकार में अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण मंत्री Santosh Kumar suman जी हमारे साथ हैं। इनसे बात करेंगे कि जो Tari पर प्रतिबंध लगाया गया और जिस तरह से पुलिस पासी समाज के लोग को प्रताड़ित करे, सर क्या कहेंगे, तगड़ा आंदोलन हो गया सर।
देखिए जहाँ तक सरकार की बात है, सरकार की ऐसी कोई मंशा नहीं है किसी को, किसी समाज को परेशान करे। प्रतिबंध का मतलब था कि जो उसका सेवन करते हैं वो दूसरे रूप में उस पर है, लेकिन सरकार चाहती है कि उस प्रोडक्ट को, उसको रोज़गार उन्मुख बनाया जाए, लोगों को रोज़गार मिले और सरकार इसके लिए पैसा भी दे रही है। एक लाख रुपया जीविकोपार्जन के लिए जीविका के माध्यम से उनको ट्रेनिंग देके उनके प्रोडक्ट को बना करके सरकार बेचने के लिए स्वावलंबन की ओर बात कर रही है। जहाँ तक आंदोलन की बात है तो मिसकंसेप्शन है लोगों को और सड़क पर उतरे हैं, मैं उनको कुछ नहीं कहना चाहता हूँ। और सबको अधिकार है इस लोकतंत्र में आंदोलन करने का और प्रशासन को भी चाहिए कि उस आंदोलन को सहानुभूतिपूर्वक देखे और जब तक लोग बहुत ज़्यादा कोई लॉ एंड ऑर्डर की समस्या ना हो तो उनके ऊपर उस तरह से बर्बरता नहीं करनी चाहिए। मेरा जो मानना है कि सरकार सबके लिए सोचती है और माननीय नीतीश कुमार जी की अगुवाई में जो सरकार चल रही है, खास करके गरीबों को, दलितों को, शोषितों के लिए काम कर रही है और उस समाज के ये भी समाज लोग आते हैं और उनके लिए भी काम कर रही है, उनको हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है। हम समझते हैं कि जो होगा उनके भले के लिए होता है।
तो सर छः साल से लगातार आंदोलन कर रहे हैं और Tari को शराब की श्रेणी में ला दिया गया है और आपकी पार्टी के जो संरक्षक हैं मांझी साहब, पूर्व मुख्यमंत्री Bihar के, आपके पिताजी भी हैं, वो कह रहे हैं कि Tari पर प्रतिबंध नहीं लगाना चाहिए, ये प्राकृतिक जूस है सर, इस पर आप क्या कहेंगे?
उनका देखिए कहना है कि जब नेचुरल तरीके से कोई चीज़ निकलता है और जब हम वो जो पहली बार निकलता है वो, वो नेचुरल है, लेकिन बाद में जब फर्मेंटेशन हो जाता है उसको लोग दारू के रूप में सेवन करने लगते हैं, नशा होता है, वो उस पर प्रतिबंध सरकार ने लगाई है। Tari का अगर प्रतिबंध सरकार लगाती है तो उसके प्रोडक्ट को गुड़ बनाने की बात कर रही है, उसके प्रोडक्ट से जूस बनाने की बात हो रहा है और सब लोगों को रोज़गार देने की बात कर रहा है, सरकार मदद करने के लिए तैयार है, तो उस पर कहीं पर कुछ नहीं है। उनका भी अपना कंसेप्शन है, उनका भी कहना है कि जो नेचुरल तरीके से निकलता है तो उसको यूज कीजिए, लेकिन प्रतिबंध सरकार ने लगाया है इस चीज़ पर। तो हम समझते हैं कि अपनी जगह पर दोनों सही हैं, उनका भी व्यक्तिगत राय है, उनकी बात को हम आदर करते हैं, लेकिन सरकार का पक्ष भी है जो सही से पक्ष है सरकार का।
मतलब नीतीश कुमार जी का जो फैसला आप उनके उस फैसले के साथ, जो Pasi Samaj की मांग है उसको नहीं आप मान।
जी। ना ना, ये ये बात अलग है कि Pasi Samaj के मांग, Pasi Samaj ने बोला है कि कहाँ उनके खिलाफ सरकार कर रही है। सरकार वो कहा कि बैन हटा दीजिए, सरकार कह रही है कि हम बैन कहाँ किए हैं, हम तो आपको उस प्रोडक्ट को और अच्छा करके ब्रांडिंग करके बेचने की बात करें जिससे आपको रोजगार मिलेगा।
तो नीरा प्रोजेक्ट फेल हो गया सर। सरकार बोली थी कि हम ही नीरा कर दें, जैसे नीरा का उत्पादन हो और नीरा पीने वाले है ही नहीं, तो Pasi Samaj के लोग की बिक्री ही नहीं होगी उसकी Tari की, नीरा की।
नीरा अगर न, नीरा नहीं पियेंगे, उसके गुड़ नहीं खाएंगे और आप ऐसे पियेंगे तो ये अच्छा चीज़ थोड़े है।
तो इन्हें प्रोजेक्ट नहीं चला ना सर।
नहीं नहीं, प्रोजेक्ट नहीं चला, जनता का कोऑपरेशन होगा और अच्छा चीज़ है, जनता को यूज करना चाहिए।
हम्म
जब आप उसको फर्मेंटेशन हो जाता है, जब वो विकृत रूप में आता है, उसको आप यूज़ कर सकते हैं, तो उसको क्यों नहीं यूज़ कर सकते? लोगों को कंसेप्ट चेंज करना चाहिए और सरकार की भावना को समझना चाहिए।
हम्म हाँ, तो इसमें समय लगेगा
हाँ, समय लगे, ट्रेनिंग है, ओरिएंटेशन है, मोटिवेशन होना चाहिए लोगों को।
सर।
और सरकार किसी के बेहतरी के लिए करती है, किसी समाज के लिए, किसी गलत नहीं करती है, इससे सबका भला होगा। सब लोग इसमें जुड़ें और इस प्रोडक्ट को यूज कर करके नेचुरल तरीके से जो उसका, उसके अंदर जो क्वालिटी है
तो ये तो कह रहे हैं Pasi Samaj के लोग कि हमसे नीरा ही लीजिए ना, हम नीरा देने के लिए तैयार हैं, उस आंदोलन में तो कह रहे थे, तो नीरा भी तो सरकार नहीं ले रही सर,
निश्चित तौर पर लेगी। इसीलिए तो सरकार का है कि हम जीविका के माध्यम से जोड़ के उसको मदद कर रही है। नीरा प्रोडक्ट क्यों नहीं सरकार लेगी, सरकार लेने के लिए तैयार है, एकदम लेगी, निश्चित रहिए आप इसके लिए।
नहीं ले रही सर, क्योंकि आप अनुसूचित जाति के Bihar में उनके संरक्षक हैं, उनके मंत्री हैं और उन पर लाठियां चलती है, पुलिस उनको मारती पीटती है। आप कह रहे हैं कि फर्म एक समय के बाद वो शराब का रूप ले लेती है Tari, तो पुलिस को कैसे पता कि कब उतारी गई है Tari, और जाके सीधे मारपीट करने लगते हैं, लबनी तोड़ देते हैं, कितना सर पेड़ पे ताड़ पे चढ़ा हुआ है, डर से नीचे पुलिस आई गिर जाता है, मर जाता है। ये स्थिति आ गई है। पुलिस का अत्याचार, ठीक है सरकार की नीति तो अलग है, इसके बहाने पुलिस अत्याचार कर रही है सर।
देखिए, मैं पहले ही बोला हूँ कि पुलिस ऐसी करती है तो मानवीय चेहरा होना चाहिए। अगर इस तरह के अत्याचार करते हैं तो गलत है किसी के ऊपर।
हम्म।
किसी को अगर कास्ट वाइज पर चाहे किसी को टारगेट करके इस तरह के कोई भी काम करता है तो गलत है। अगर पुलिस के द्वारा भी कहीं भी किया जाता है तो उसका हम लोग विरोध करते हैं, क्योंकि हम लोग भी एक इंसान हैं और कोई व्यक्ति अगर उसको आ, किसी तरीके से वो निकाल रहा है, कुछ कर रहा है और नहीं भी कर रहा है, तो मान लीजिए कि दमनकारी नीति किसी का वो एक जनरलाइज नहीं है, कहीं कहीं पर स्पेसिफिक तरीके से होता है। वहाँ पर अगर ऐसी प्रकाश कोई मामला प्रकाश में आता है,
हाँ, एक प्रेग्नेंट महिला को इतना मारा गया कि बच्चा खराब हो गया सर।
हाँ, तो ऐसा कोई बात है तो निश्चित तौर पर उस, उन लोगों को दंडित होना चाहिए, इसके तो पक्षधर हूँ। और कोई टारगेट करके किसी को कुछ करता है तो उस पर भी दंडित होना चाहिए। कोई भी प्रशासन में चाहे किसी भी पद पर कोई भी व्यक्ति रहा हो, इस तरह की भावना जिसके अंदर है उसको पर कार्रवाई होनी चाहिए और हम भी इसके पक्षधर हैं। और जहाँ पर ऐसा मामला मेरे संज्ञान में आएगा मैं भी कार्रवाई के लिए।
तो अभी तत्काल क्या करेंगे सर, जो बेरोजगार हो गए, आंदोलन कर रहे हैं, सरकार अभी चुनाव में व्यस्त है, नीतीश कुमार की पार्टी के सब नेता, अभी तत्काल जो, जो आंदोलन पूरा पूरे Bihar में चल रहा है, कुढ़नी में जो चुनाव है सर, हम कई राजद के नेताओं से बात किए, खास करके जो दलित हैं, कि इस पर बोलिए, तो बोल रहे हैं कि हम लोग का कुढ़नी में विरोध हो रहा है। Pasi Samaj ही नहीं, Paswan समाज और बाकी दलित समाज के लोग कुढ़नी में विरोध कर रहे हैं उनका।
देखिए, वो तो पाँच तारीख का चुनाव होने वाला, आठ तारीख को।
वो तो अलग बात है कि, लेकिन विरोध हो रहा है, वो खुद स्वीकार किया। आप अभी तत्काल क्या कहना चाहेंगे सर आंदोलन पर?
देखिए, आंदोलन के जो लोग हैं, आंदोलनकारी हैं, उनके प्रति हम लोग की सहानुभूति है और हम लोग उनके साथ में हैं। हम यही कहेंगे कि कोई भी उग्र रूप होने से कोई समस्या का समाधान नहीं है। सरकार आपके हित के लिए सोच रही है, आपको समझना होगा। आप शांति से आएँ, बैठे, बात करें। हम लोग आप डेलीगेशन के रूप में आएंगे तो आप लोगों की मदद करने के लिए हम माननीय मुख्यमंत्री जी से भी आप समय दिला सकते हैं। और एक रास्ता, अच्छा रास्ता होगा जो आपके भलाई में है, देश राज्य के हित में होगा। बाकी प्रचार में, चुनाव में क्या हो रहा है वो तो अलग मामला है, लेकिन हम जानते हैं कि कुढ़नी बहुत अच्छे तरीके से महागठबंधन जीत रहा है, कोई विरोध नहीं। हम भी कुढ़नी में दो दिन हो के आए हैं, ये सब मामला कुढ़नी में कहीं नज़र नहीं आता।
तेरह गो पे एफ I R हो गया सर इस आंदोलन में, नामजद, और डेढ़ सौ लोगों पर आ, वो अज्ञात वाला।
और ठीक है, वो कुछ लोग उस तरह से बहुत सारे आंदोलन में असामाजिक तत्व घुस जाते हैं, उसको प्रशासन चिन्हित करके किया होगा।
नहीं, नेता, इसके जो नेता नथुनी चौधरी
ठीक है, अगर ऐसा कुछ होगा तो बाद में सुपरविजन भी होता है, अगर वो सही में कुछ नहीं होंगे तो उनका नाम भी हटाया जा सकता है। लेकिन प्रशासन अपना काम कर रही है और हम लोग के समक्ष भी आएगा तो हम लोग भी अपने स्तर से बात करेंगे एसएसपी से। अगर कोई गलत तरीके से किसी का नाम है तो उसका नाम हटना चाहिए। आंदोलन अगर कोई समाज,
सर, एक तो आंदोलन करने वाले लाठी चली, ऊपर से एफ I R हो रहा है सर।
देखिए
आप पूरे Bihar के अनुसूचित जाति जनजाति के संरक्षक हैं, मंत्री हैं सर, तो अत्याचार पुलिस गांव-गांव में भी कर रही है और राजधानी में आंदोलन में भी हो रहा है।
देखिए ऐसा कोई मामला प्रकाश में आएगा, संज्ञान में आएगा तो कोई दंडित पुलिस अगर भी कोई गलत किए होंगे तो पुलिस के ऊपर भी कार्रवाई होगी। लेकिन अगर आप किस सरकार के किसी चीज़ों को हित के लिए सरकार के खिलाफ कोई काम करते हैं, सरकारी प्रॉपर्टी को नुकसान करते हैं, तो आप पर भी कोई कार्रवाई तो होगी ही, वो तो नियम संगत है, न्याय संगत है। लेकिन अगर कोई ऐसा किया है तो अगर हमारे संज्ञान में आएगा तो हम निश्चित कहेंगे, जांच करवाएंगे अपने विभाग से भी, एडीजी बीकर सेक्शन को भी कहेंगे कि देखिए ऐसा कोई मामला है तो आप अपने अच्छा से भी जांच कीजिए। ऐसे चलिए, धन्यवाद।
शुक्रिया शुक्रिया सर बातचीत के लिए। तो अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण मंत्री डॉक्टर संतोष कुमार सुमन, जो कि हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, इनका कहना है कि सरकार दलितों के बारे में सोचती है, चाहे वो Pasi Samaj हो या अन्य जाति के लोग हो। और Tari पर प्रतिबंध को लेकर इनका कहना है कि सरकार इसके लिए नीरा प्रोजेक्ट लाई है। हालांकि Pasi Samaj के लोग का कहना है कि ये प्रोजेक्ट पूरी तरह फेल है। इनका कहना है कि उस प्रोजेक्ट के तहत लोगों को रोजगार दिया जाएगा, इसमें समय लग सकता है। आपका क्या कहना है, प्रतिक्रिया दीजिए कमेंट बॉक्स में। फेसबुक वीडियो देख रहे हैं, पेज को लाइक फॉलो नहीं किया तो कर लीजिए। यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं, सब्सक्राइबर नहीं है तो घंटी बजा कीजिए। जय भीम, जय भारत।